नमस्कार दोस्तों, और आशा करता हूं आप सब लोग ठीक होंगे। आज की जो हमारी ये वीडियो है, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं प्रारंभ से ही आप लोगों को कानून की सही जानकारी देना, ताकि वकीलों की आपको कम से कम ज़रूरत पड़े, लेकिन कुछ मामले ऐसे होते हैं जहां पर वकीलों की ज़रूरत आपको पड़ती ही है। तो कुछ एक चीज़ें मैं लेकर आया हूं, जैसे मोटर एक्सीडेंटल claim का पूरा मामला, पूरी की पूरी हिस्ट्री मोटर एक्सीडेंटल claim की, ये कैसे होता है, क्यों होता है और इसमें कौन-कौन से प्रोसीजर्स, कौन-कौन से स्टेप्स लिए जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जानने के लिए आप बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता दूं, सड़कों पर न जाने कितने घरों के चिराग बुझ गए हैं। Road accident में न जाने कितने घरों की आशाएं समाप्त हो चुकी हैं। और कई बार हालांकि जो चीज़ें हैं, किसी के घर का चिराग बुझ गया वो तो वापस नहीं लाया जा सकता, लेकिन अगर आपको कानून की सही समझ और जानकारी है तो उस दशा में दोस्तों आप उस परिवार की जो परेशानियां हैं उनका समाधान कर सकते हैं। तो आज मैं ये पूरी जानकारी देता हूँ। सबसे पहले मैं आपको जानकारी देता हूँ एक्सीडेंट की। अगर आप अपनी बाइक, कार या कोई भी चीज़ है उसको लेकर सड़क पर जा रहे हैं, तो देखिए सड़क है, सड़क पर दुर्घटनाएं होती हैं, लेकिन सबसे पहले तो मेरा निवेदन यही है कि अब उसको अपने पूर्ण नियंत्रण में चलाएं, क्योंकि उस सड़क पर किसी का चिराग भी चल रहा होता है, तो किसी के घर का <clears throat> दिया ना बुझाएं। और बात नंबर 2 ये है कि अगर आपकी बाइक, कार, स्कूटर, ट्रक कुछ भी आप लेकर बाइक पर रोड पर जा रहे हैं और आपके वाहन का इंश्योरेंस नहीं है और आपसे किसी की दुर्घटना हो जाती है और दुर्घटना में सामने वाले व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, अगर वो व्यक्ति मान के चलिए कि 28,000 रुपये प्रति माह कमाता है, तो उसका जो claim है लगभग 52 लाख रुपए बन जाता है। तो अगर इंश्योरेंस नहीं है तो 52 लाख रुपए आपको देने पड़ेंगे। अगर आपका इंश्योरेंस है, आपकी बाइक का, आपके वाहन का इंश्योरेंस है, तो वो सारा जो claim है इंश्योरेंस कंपनी वहन करती है। और दूसरी दशा में अगर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, होने के बाद उस समय आप जो गाड़ी है उस गाड़ी का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको नहीं पता, तो वो FIR होती है अज्ञात में। तो अज्ञात वाली FIR में आप क्या कर सकते हैं, अज्ञात वाली FIR में अगर एक्सीडेंट में डेथ हो जाती है तो उस दशा में जो road accident का जो मिलता है 2 लाख रुपए मिलता है road accident का, तो वो आप प्राप्त कर सकते हैं। अब नेक्स्ट बात दोस्तों मैं बता दूं, हालांकि इन चीज़ों से बचना ही चाहिए, अपने कंट्रोल में नियंत्रण में चलाना चाहिए कोई भी वाहन हो, तो फिर भी आगे मैं बता दूं आपको करना क्या होता है कि अब कई बार ऐसा होता है, एक एडवोकेट होते हैं सिविल के, एक एडवोकेट होते हैं क्राइम के, एक एडवोकेट होते हैं MACT के। MACT का मतलब होता है मोटर एक्सीडेंटल claim ट्रिब्यूनल। तो अलग अलग लॉयर्स होते हैं, अलग अलग वकील होते हैं। एक आँख का डॉक्टर किडनी का ऑपरेशन नहीं कर सकता, वो केवल आँख का ही करेगा। जो सिविल का वकील है वो सिविल के केसेस देखेगा, जो क्रिमिनल का क्राइम का वकील है वो क्रिमिनल केसेस देखेगा, और जो MACT का वकील है वो MACT के ही केसेस देखेगा। अब इस दशा में चूंकि ये जो दुर्घटनाएं हैं किसी के भी जीवन में पहली बार होती हैं, क्योंकि दुर्घटनाएं घटती रहती हैं लेकिन दुर्घटनाएं ये किसी के भी जीवन में पहली बार होती है और उसको पता नहीं होता कि इसमें होना क्या है, तो कई बार गलत वकीलों के चंगुल में फंस जाते हैं जो किसी भी फील्ड का case ले लेते हैं। अरे भाई, आप जिस चीज़ के विशेषज्ञ हैं वही case लो। आप मेरे जितने भी विद्यार्थी हैं सब वकील बनने वाले हैं। आप सभी वकीलों से मेरा अनुरोध है कि एक परिवार जिसके घर का चिराग पहले से ही बुझ गया हो उसको और लूटने खसोटने का कार्य ना करें। जो आपकी तय पाई हो रखी है, जो परसेंटेज आपका claim का है वो परसेंटेज अपना निर्धारित रखें, उस परिवार के साथ सहानुभूति रखें और उनको न्याय प्रदान कराने का पूरा अपना प्रयास करें। उनको 100% 100% आप उनको न्याय प्रदान कराएं। फिर भी मैं बता देता हूं कि अगर आप अपना case MACT के वकील को ही देते हैं तो उसमें क्या होता है, एक तो आप डायरेक्ट MACT के एडवोकेट से मिलते हैं, आपका जो कमीशन है वो केवल अपनी फीस लेगा। देखिए वो भी एडवोकेट है, हम भी एडवोकेट है, मैं MACT के केसेस देखता हूँ और जो मोटर एक्सीडेंटल के केसेस हैं वो सारे केसेस हमारे ईश्वर की कृपा से जल्दी निपट भी जाते हैं। तो इन चीज़ों में मैं बताना चाहता हूँ कि मिनिमम जो टाइम होता है एक्सीडेंट के case के निपटने का, कम से कम टाइम होता है जी 1 साल, ठीक है, 1 से 1.5 साल भी लग जाता है, कई मामलों में 2 साल तक भी हो जाते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया जी इसका टाइम कि 2 साल तक का case चलता है और आपका case जो है निपट जाता है और परिवार को claim मिल जाता है। और उस claim, जब वो claim मिलता है उस claim में से जो एडवोकेट की जो फीस है, क्योंकि उनको भी अपने बच्चे पालने होते हैं, तो वो फीस claim फाइनल होने के बाद क्लाइंट को एडवोकेट को देनी पड़ती है। तो जो एडवोकेट है अपनी फीस लेकर के आपकी पूरी मदद करेगा। तो दोस्तों, मैं ये जानकारी इसलिए लेकर आया हूँ कि जो मोटर एक्सीडेंट दुर्घटना है ये आए दिन होती रहती है, न जाने कितने घरों के चिराग प्रतिदिन बुझ जाते हैं, पता भी नहीं चलता, किसी का इकलौती संतान है और एक्सीडेंट में वो भी खत्म। तो ऐसे परिवार के साथ में सहानुभूति पूरी बरतें और अगर किसी भी तरह की कोई हेल्प की, एक्सीडेंट से रिलेटेड कोई भी आपको नॉलेज चाहिए तो आप, मैं यहाँ पर स्क्रीन पर अपना नंबर दूंगा, आप मुझे स्क्रीन पे दिए गए नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं। कोशिश कीजिए कि आप मुझे व्हाट्सएप के माध्यम से कॉल करें। कई बार हमें कोर्ट में होना पड़ता है तो उस समय हम हो सके आपकी कॉल ना उठा पाए, लेकिन जो हमारा चैनल है infinity Classes, इसमें हम वकीलों को ही ट्रेंड नहीं करते हैं, ये आम जन लोगों के लिए भी हमारा ये चैनल है। इसमें सभी लोग चाहें तो ट्रेनिंग ले सकते हैं, अपने अधिकारों के लिए लड़ सकते हैं। तो मोटर एक्सीडेंटल claim की पूरी कहानी होती है ये। लेकिन कई बार कैसा होता है, सिविल के वकील case ले लेते हैं। अब सिविल का वकील case तो लड़ेगा नहीं, वो देगा MACT के वकील को case. अब MACT का जो वकील को case देगा, ऑलरेडी फर्ज करो आपका claim बन रहा है 10 लाख का। अब 10 लाख में नॉर्मल जो रेट्स लेते हैं 10% का लेते हैं, कई बार 7-8% तक भी हो जाता है, लेकिन उससे कम तो कम ही होता है ना। तो जो MACT के वकील का कमीशन हो गया वो हो गया आपका मान लिया 10% हो गया। अब जो वकील आपने कोई सिविल का पकड़ लिया, अब वो वकील case लेके MACT को ट्रांसफर करेगा तो 10% वो अपना जोड़ेगा। अब क्लाइंट को बचा क्या, यानी कि पड़ गया दलालों के चक्कर में। तो भैया कुल मिलाकर जो जिस फील्ड का वकील है आप उसी फील्ड के वकील को पकड़ें, उसी में आपकी भलाई है, नहीं तो क्लाइंट बेचारा लुटता पिटता रहता है। तो यही मेरा एक उद्देश्य, आप लोगों को जागरूक करूं और अपने अधिकारों को आप जानिए, ठीक है। तो मोटर व्हीकल का जो केसेस होते हैं ये बहुत दर्दनाक होते हैं, लोगों के घर उजड़ जाते हैं दोस्तों। तो बस मैं यही कहता हूं कि मैंने बहुत सारे केसेस देखता हूं, पता नहीं कितने दर्द कितने दुख हमारे इस समाज में बिखरे पड़े हैं। तो मोटर एक्सीडेंटल claim का मैं विशेषज्ञ हूँ और जनपद मेरठ में हम प्रैक्टिस करते हैं। अगर किसी भी रिलेटेड इंफॉर्मेशन इससे चाहिए तो आप मुझसे ले सकते हैं। अगर आपको case किसी से भी लड़वाओ, डज not matter, उसका आप हिस्ट्री अब तो ऐप के माध्यम से देख सकते हैं कौन एडवोकेट कौन सा है। ऐप पे सारी चीज़ें आ जाती हैं कि MACT के इतने केसेस इन्होंने देखे हैं। तो ये अब ये नहीं कह सकते कि मेरठ का टॉप वकील कौन है, नहीं बता सकते। कहीं का भी टॉप वकील कौन है नहीं बता सकते। ये केवल ऐप के माध्यम से, नेट के माध्यम से एडवोकेट की जो हिस्ट्री है वो निकाली जा सकती है, ठीक है। तो लूटने से दोस्तों बचे और अपना सही डिसीजन लें। हर एक वकील आपको प्रलोभन देगा कि मैं 2% पे कर दूंगा, 5% पे कर दूंगा, नहीं करता। वकील कहते कुछ है, करते कुछ है। जिस समय आपका claim फाइनल होने का टाइम आता है उस समय ये चार्ज वो चार्ज उसको ले जाके 20% तक ही पहुंचा देते हैं, जो नाजायज होता है क्लाइंट के साथ में, जो है गलत होता है। क्योंकि एक्सीडेंट का case किसी के साथ एक ही बार होगा, एक्सीडेंट किसी के परिवार में हो गया, ठीक है, एक बार हो गया, बार दोबारा तो नहीं होगा। अगर वकील के पास दूसरे दोबारा वो नहीं आया तो उसको क्या फर्क पड़ता है, लेकिन आपका तो लॉस होगा ना, मतलब जो आपके क्लाइंट हैं उनका तो लॉस होगा ना। तो आप सभी लोग जो वकील बनने वाले हैं उनसे मेरा सबसे पहले तो एक ये निवेदन है, भाई किसी भी परिवार के साथ अगर कोई घटना होती है तो उसका ध्यान रखें और मतलब पूरा कोऑपरेट करें, क्योंकि उनको जानकारी होती नहीं है, ठीक है। और वो गलत लोगों के चंगुल में फंस जाता है, फिर कमीशन पे कमीशन, कमीशन पे कमीशन, और डायरेक्ट एमएसीटी वाले से नहीं मिल पाते वो। और एमएसीटी वाला भी क्या करे भैया, उसको जहाँ से case मिलेगा, जो कोई दिलाएगा उसको तो कमीशन देना ही है। अगर डायरेक्ट मिलते हैं तो वो अपनी फीस काट करके बाकी के चार्जेस आपको दे देते हैं, उसके बाद जो है सारा का सारा आपके ये case जो है फाइनल हो जाता है। तो मैं Ankit Sharma इस वीडियो में आप लोगों से विदा लेता हूँ। अगर कोई भी क्वेरी या कोई भी चीज़ें हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ओनली व्हाट्सएप मी, ठीक है। और टाइम मिलता ही व्हाट्सएप देख के ही अब मैं आपको कॉल करूँगा। तो तब तक के लिए मैं विदा लेता हूँ, तब नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे शीघ्र ही, बहुत जल्दी आपके लिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।